ओम गुरू परमात्मने नमाह ओम विसुद्धाय नमाह ओम सरीरमाद्धिम खलू धर्म साधनम प्राणायामह परमतपह योगध्यानम महायग्यम समाधी मोक्षे इस्तिति हैं हमिले यो बंदा अगाडए इस्तुर सरीर, सुस्म सरीर, कारण सरीर, जिवात्मा और परमात्मा को हमिले श्रवन गरी सके का चूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ सुसुप्ति अवस्था, तूरिय अवस्था र तूरियतित अवस्था अहले हमें जागरत अवस्था में रहे कह चो यो जागरत अवस्था हो यो जागरत अवस्था कसरी होंचे इसलाई प्रतेक सादक हरुले हमें सवैले बुझनों नहीं परदे चो जागरत अबस्तामा अमरो मन को ब्रिती अर्थात मन यो आखा को भेतरी भाग मा आएरक कारी गरदचु। तो जागरत अबस्तामा जागरत अबस्तामा पंच ग्यानेंद्रे पंच ग्यानेंद्रे भन्नाले कान, आखा, नाग, जीबरो र इसपर्स लाई बजाऊंतेच। जागरत अबस्तामा इपंच ग्यानेंद्रे पूर्ण रूपमा जागरत उन परदच। रहे इनी अरुली ग्यान का काम गरदच। जागरत अबस्तामा इपंच ग्यानेंद्रे बाणी, हाथ, उपस्त, गुदा र खुट्टा जागरत अबस्तामा इपंच कर्मिंद्रे हरूपनी रामरो सुंदर डंगवाट जागरत अबस्तामा इपंच ग्याने र समान् इने और ले एकदमे सु सब्भी सुन्दर ढंगा बाट आ कारी गरनू पर दईचे जागरत अबस्तमां जागरत अबस्तमा चार अंतस्करन, चित्त, मन, बुद्धी और अहंकार कारी गरी रहे कोंचे यो जागरत अभस्त माँ उन नैस्त तत्तो मिले रहा हमेले जागरत अभस्ताला प्राप्ट गरते छू अहले हमे जागरत अभस्तामाचू योगी क्रियाहरुगरेर, इपंच ज्यानिंद्री, पंच कर्मेंद्री, पंच प्रान र अंतस्करण लाई सक्रिय गड़नू, जागरन गड़नू, इनका कारी छेमता कती छन इन्यों लाई ब्रिद्धी गड़नू पोर्ण रूप मा ज्यानिंद्री एकको पूर्ण विकास हुनू, कर्मेंद्री एकको पूर्ण कारी छेमतामा ब्रिद्धी हुनू, प्रान मा एकदमें बनो बल, उत्पन्न हुनू एकादस रुद्र है, शमान रूपली चेंग, प्राण को चेंग, बृित्धी होनु, प्राण को बल्म, तेसते अंतस्करण, चित्त मा निरुद्धय चित्त होनु, मन को जो तर्क बितर्क संकल्प चो तेसलाई कमी गणु, बुद्धी को इस्थीर्ता होनु, अंकार रहिध ह और इनी अले प्रवल गड़ू। मनुबल प्रवल हुन। इस तो अवस्ता जसको छ तिस सादको जागरत अवस्ता अत्येंता सुन्दर ढंगबाट चली रहे गड़ू। जब हमरों जागरत अवस्ता अत्येंता सुन्दर ढंगबाट चली रहे गड़ू। जब हमरों जागरत अवस्ता अवस्ता अमा प्रवेश गरदेचु। जब हमरों आपनु साइन कक्छे मा गईरा साइन गरदेचु। हमरों देन बरी काम गरदेचु। तो हमरों थाग देचु। प्रा हमिले देन बरी सुब मात्र कारी गरेका हुन। तो जब हमें आपनु सैन काचे मा गयर आपनु सैन काचे मा सैन करदे छों, सुद्ध छों तो हमें केई चिन पचाड़ी सोपन अबस्तामा प्रभेश करदे छो जागरत अबस्ता छूड़ छांगरो यु जागरत अबस्तामा यु देखिये को आपनो घर पनी सोपन अबस्तामा होँदैने आपनो बस्तु भाव पनी सोपन अबस्तामा होँदैने आपना इष्ट, मित्र, भाई, बंदु जती पनिचन तियो सोपन अवस्तामा और कई प्रकारली हामिलाई सोपन अवस्ता हुँचु हामिलाई सोत ही था हुँचा कि जागरत अवस्ता बाट सोपन अवस्तामा प्रवेश गर्दा नै हमीला यो ज्यान हुँँच है कि हमरो सरीर मा एस प्रकाडली परिबर्तन भाहिर एकोचु जब हमें सोपन अवस्ता मा प्रभेस करचु तो सोपन अवस्ता कसरी हुँच एस लाई बोजिन परदुचु जागरत अवस्तामा उन्नाइस तत्तु मिलेर जागरत अवस्ताम उन्च वनि सोपन अवस्तामा अंतसकरण एक इठाउमा के नरीत भायर सोपन अवस्ताम उन्च सोपन अवस्तामा आमरो अंतसकरण को ब्रीति युकंठ मोलमा आयर ब्रीति गरदा छे मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार आरे युकंठ मुल्मायर बृत्ति गर्देश, तो हमिलाई सोपन होंच। हमिले सोच देख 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 काद्री से और पने हमिले सपनमा भोगतेश। तो हमिले सपनमा कैले हमिले हमाल को दर्शन गर्चों कैले सुरीदेख, चंड्रमा, कैले गाई, गाउमाता, तो कैले तुलुसी, पीपल, रोध्राप्षे, रेश्यमनी हरुको, ब्रामन हरुको, सुध्ध, बुद्ध, पवित्र, भैक्ती हरुको, नदी हरुको, जंगल हरु बंगई चाहर्युको, सुन्दर-सुन्दर द्रिस्सवर हामे सपनामा देख्टेछु! तो हमिलाइ सपनामा पने अतेंत शुन्दर-ानन्द प्राप्त हुँँचु!! जब हमरु जागरत अवस्ता एकदम सुन्दर रंगबाट हचलेकु हुँच, चाता सोपन अवस्ता पने सुंदर तरिकाले चल्दचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु फेर इपुन सुसुप्ती अवस्था मा प्रवेश कर देचू सुसुप्ती अवस्था भने को गार्ड निंदरा मा सूतुन बहुत सांत संग सूतुन जब हमी आपनु सैन कस्चे मा जान चाओ तो हमी जागरत अवस्था लाई पने हमी लाई था हो देन सुसुप्ती अवस्था मा प्रवेश कर देचू यू सुसुप्ती अवस्था मा प्रवेश कर देचू यू सुसुप्ती अवस्था मा प्रवेश कर देचू यू सुसुप्ती अवस्था मा प्रवेश कर देचू सोपन अवस्ता र सुशोप्ति अवस्ता भने को गाड निंद्राम प्रवेश्गरणु गहीरो निंद्राम प्रवेश्गरणु र पूरै सरीर मा रेकाई पंच ज्यानिंद्री, पंच कर्मिंद्री, प्रान, अंतसकरणली पूरै इनर्जी लिलू जब हमें सुसुप्ती अवस्तामा अर्थात गार्ड निन्रमा प्रवेश गरचाऊंता, जब हमें बिहाना उड़ता चाऊंता, सरीर मा एकदम उर्जाक को आमिलाई फील हुँँचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु शय लएक ने हमली भूज़न पड़तेचु . सुसूकती अभस्ता त्यस तु अभस्तामा हुनछु जोन अभस्तामा आयर हमिरो पिंड Lori माँ चित्त रहेकुँछु . यो चित्तन को निवास रहेको चु गंठमूलमु यो कंठ मूल मा चित्त वसे कहुंच, यही चित्त को बृती, जब गैर हेरदय कमल मा मिल्ला च, त तेस अवस्ता मा हमें लाई सुसुप्ती अवस्ता हुंच, हमें अनन्दली सुद्ध चूं, सांती अनन्द संग हमें सुद्ध चूं अब महां हजर अरलाई यो सुसुप्ती अवस्ता बनना माथी को अवस्ता को बारे मां भन्न गई लेगाच, जागरत, सुप्न, सुसुप्ती, हमें अध्यात्म को चर्चा गरदचूं, कि भगवान को चर्चा गरदचूं, भगवान खोदचूं, भगवान होनुंच, कि संका को बिशेडु हामी यो सरीर छोडीन सघे पचि कोस्ति empezar बननी पणी कुम की गर्व मेंatarचूंगर consumo बननी पनी चमया, संका को बिशेँ उन्छे, र सोशुप्ती अवस्टा मा फोई तियो और कैट हमा गयर निवास करद चाऊर, आमलाई सोशुप्ती अवस्ता हैं। ध्याने अरो योगी अरो यो सोशुप्ती अवस्ताबंद मा थी रहे को तूरी अवस्टाले प्राप्त गरद चाऊरू जो ब्यक्ति बिहाना उठेर प्रभु सिव को ध्यान गरण। आपनो यो हिर्दै कमल मा प्रभु सिव को ध्यान गरण। इस शोर को ध्यान गरण। ते इस ओर लाइने मन वद्धिचित्त लगाउने होंचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु जुन अवस्तामा उसले आपनु पेंडमा आनन्द को अनवोती गर्देश, उज्यागरत सोपन सुसुप्ती बंदमाती उठियो, त्यों साद काँगोय बंदाखे तूरिय अवस्ताले प्राप्त गर्यो, सांतिले प्राप्त गर्यो, आनन्दले प्राप्त गर्योहर समय, उसको सरीमा काम, क्रोध, लोग, मोह, भोग, प्यास, निन्रा, तंद्रा, डाहा, एरिस्याद, जदि पने प्रकिती का दो सरुच, इस संपूर्ण दो सरुले उसले चोड़े दीच, रो तूरिये अवस्ताले उसले प्राप्त गर्योच, जो किसांतिले प्राप्त गर्देच, अनन्दले प्राप्त गर्देच, रो उल्हा यह था उंचा कि अवा, परमात्मा कुछ उसले ज्यान हो, मा धान्ने रहे च्प्रभू, इव मनस्य जन्म पायर, मैले, मेरु सरीर मा रहे को, जीब तथोले मैले जाने, जीवात्मा लाय अवस्ता हो तूरी अवस्ता हो, हमिला थाच है कि हमरो सरेर मा जिवात्मा रहे कुछ, त्यों परमात्मा बाटा छुटे रा आये को, जिवात्मा यही पिंड मा रहे कुछ, जब योगी साध करू ध्यान गर्दे जनादा खेरी, त्यों जीव लाई प्राप्त गर्दे चन, जीव लाई शाक्छातकार गर्दे चन, यही जीव को अवस्ता लाई भनें चल, तूरी अवस्ता, अवा अजुर अल्लाई मा यही निविदन गर्दे चन, यही जीव को अवस्ता का हुँँच, जागरत अवस्ता अखा बाटा हुँच, सोप्न अवस्ता कंठ मूल बाटा हुँच, सुसुप्ती हेरदै कमल बाटा हुँच, गाड नेंदरा, पने तूरी अवस्ता का दोच्हामिलाई रहा यो तूरी अवस्ता हुन अग्या चक्रमा। जब हमरे सम्पोन उर्जा आग्या चक्रमा प्रवेश हुन चु אני् ुश रहे सम्पोन चेतन कुलेवल आग्या चक्रमा कैंदरेथ हुन चु तो हिर्दे कमलमा सवै ठाउमा बीचरन गरणी जिवात्मा जबगए रहे यो आज्याँचक्रमा के अंदरीत्म उँछ, तो तूरी अवस्ता लाई उल्ले प्राप्ट गरदेश। तूरी अवस्ता भनेको अतेंत सांत आनंदर मुक्छे को अवस्ता हूँ, मुक्ति को अवस्ता हूँ, तो यो तूरी अवस्ता का हुँँछ? निदार को बीच मा आज्याँचक्र रहेको छ, यो आज्याँचक्रमा ते साधकले तूरी अवस्ता लाई प्राप्ट गरदेश। do hr ु અु અન્ક оре ચરવારગ પસ કર્તપલ अब यो तूरी अवस्ता बंदा माती हमले जीवात्मा ला इता प्राप्ता गरे हूं और युँ जीब बंदपने माती करने चीब बश्तु छाकी किए आमrov 올ु ठोजू ch Euro जिवात्मा बंदपने टी गतॉज इत्याकाच जुन तसान को नाम हो परमात्म हामी सबेला थाच कि मेरो सरीर मा जिवात्मा हनुँछ र परमात्मा हनुँछ सर्वभ्याप परमात्मा हनुछ यही जिवात्माले जब प्रकितिलाई पोर्ण रुपा छोड़ी दींछ यो जिवात्मामा रहे का क्ले सरुजब क्लेन होंच, सफाई होंच, सुद्ध बुद्ध पभित्र होंच, तो योजिवात्मा गैर परमात्म संग योग होंच, परमात्म संग गैर यसले मिलंगर्च, परमात्म संग गैर योग एकत्त होंच प्रतेस अवस्तामा त्योजिवात्मा जहां बाट छुटे रायक हो तेई परमात्म संग एका कार भाईर वो त्योजिवात्मा परमात्मा बंदचु हमी फेर अंतमा गैर परमात्मा सरोप होंचु यो जन्म मरन को चक्र वाट सदा सदा को लागिया में छोड़ दचु हम्रा पिता पसुपति परमी सोर संग हम्रु जीब को लीन होच। र इस्ता परम प्रभु पसुपति नात को परम कृपा योग छेंबाट जीबातमाली कल्यानलाई प्राफ्त गर्गश। तूरिया अवस्ता ता हमिले यो आग्या चक्रमा हुँच वने रहामिलाई ज्यान होई कि सरीर को जुन पंच अवस्ता चा पंच अवस्ता मां तूरिया अवस्ता का हुँच आग्या चक्रमा हुँच निदार को बीच मां हुच तूरिया तीत अवस्ता का हुँच वने भी से कर दक्रह बने हुं तरह काक्र भने हैं au प्रेप रंद तालु मा उसले प्रभण प्रमात्म जबस्त तरह में यु सरीरा सत अन्सकार पाँ जोचितिन से नो कि ईसले झाल्थ Ultra जब संस्कार सिदिन्छ, तब यो सरीर मा रहेको प्रान, हेरद मा रहेको प्रान सुसुमन नाडिमा प्रविश करदै, यही ब्रह्मा रंदमा पुगदै यहां बाट बाहिर उतकर्मन होंच, अथब बाहिर निश्किर जांच। गर्विश के अवस्ता मा जब आमरू चेतन अर्था प्रान जब ब्रह्मा रंदमा बाहिर निश्किन च, तब हमरो सरीर मा रहेको प्रान च, जुन चेतन च, तो चैतन नियोंगा जांच। सर्व ब्यापक हामी तेस अभस्तामा सर्व ब्यापक हुँछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु लाई सुन्दर भंग बांग बात चलक जब जागरत अवस्ता अटें तर सुपन अवस्ता अधेन्-तर प्रकारली सुपन अवस्ताओं रो सुषक्त याभट थिसतें गाड नेंर्ण वाहमें प्रवीश करण और इवं प्रकारली आमिले ध्यान अवस्ति गरन पखड़ विहा जाने छो दियान गड़नु परते हैं, चामरी जुबन को लग्ची कियो दियान गड़नु, मंत्र जब गड़नु, सुद्ध आहार बिहार पवित्र गड़नु, इस्सूर को चिंतन गड़नु र परमात्मा को खोजबने को सांतिला प्राप्त करड़नु जागरत अवस्ता एकदम आनंद मये, सांति मये बातबरण बन्यावनु, तेस्ते है सोपन अवस्ता को इस्तेती अतेंत सुंदर ढ़ंगवाटे चलावनु, सुसुपती पने तेस्ते है सुंदर ढ़ंगवाटे चलावनी, रत्यो वैसेगे पती तूरिये रत्तूरियाती सोतन आनन्द स्वरुक्चन, ज्ञान महें चन, प्रकास महें चन, इस किस्यमले हमिले जीवन लाइया पन गरियों वने हमरो इसे धन्ममा कल्यान हुच। ओम, नमा, सिवाय, अवो मह यहां अरको सरीर को बारेमा भणन गही रहे कुच। मानप पिन्ड माँ पंच कोस अडु रहेकाच। यह हमिले बुझन परने कुराह। इस्तुल सरीर, सुस्म सरीर, कारण, सरीर, जिवात्म, परमात्म, यह बन्द अगाडे हमिले स्रवन गरिष सकेकाच। अब यह बंदा पच्छाडी हामिले करें जागरत, सोपन, सुसुपति, तूरिया, तूरिया थी तर यह बंदा पच्छाडी को आमरू पिंड को बारेमा बुझन पर चल पंचकोस पंचकोस ले बने को इवा हमरू पिंड चल ती पंचकोस अरू केके हुन एसलाई हामि स्रद्धा पुरुभक स्रबन गड़त चल पंचकोस अन्न मयकोस, प्राण मयकोस, मनो मयकोस, बिज्ञान मयकोस रा आनन्न मयकोस हमरू सरीर मा इस्ताखोस शरूली बने को इवा पिंड चल अन्न मयकोस बननाली हामि अन्न सेवन गड़त चल चल आमिला जब भोग लाग दच्छ हामि जल सेवन गड़त चल फ़ल सेवन गड़त चल अन्न सेवन गड़त चल कसरी चपाई चपाई हामि अन्न सेवन गड़त चल यो अन्न एक बाट अरकु रूप मारू पान तरण हो दै बदली दै अन्न बाटा रोस, रगत, मासु, बोसो, हड़ी, मज्या रव बिरिये बद्धे छे यह पिन्डमा छे अमरों पिन्डमा के छे अन्न छे, रोस पने छे, रगत पने छे, मासु पने छे, बोसु पने छे, हड़ी पने छे, मज्या पने छे, बिरिये पने छे यह पिन बनेको अन्न, रश, रगत, मासु, भोशो, हटी, मज्जाले बनेको जो पिंड़ा चा येस लाई बने चा अन्नमय कोष। यो कोष लाई अतेंते सुन्द ढंगली चलावन परच। येदी यो कोष बिग्रियो बने सरेर्वां रोग रभ्याद ले हमिलाई सतयाच। आमिले अन्नमय कोष लाई सुस्वास्त राखनक लाई योगी क्रियार। मंत्र जोपर। ध्यान हरूर विशेश गरेर अन्नमय कोष को लाई सुद्ध सात्तिक आहार हर। तमगुण आहार कैली पनी सेवन न गर्णी, राजसिक आहार पनी कैली पनी सेवन गर्णी होनी। यदि हजुर हामले परमात्म प्राप्ति गरने हो, सदा अनन्द मा रहने हो, आपने जिबन लाई सुका सांती बनावने हो ने पहला आहार को सुद्धी, उन्नु परचर आहार में तेरे विचार गणु परचुछ आमले। यही आहार सुद्ध भयोने ए सरी आठवडंत तत्तोरु अतेनते सुन्दर पवित्र डंगंग वाट यहो यो सरीर्म कारीगरी रहे कोंचु यो सरी अन्न, रोष, रोगत, मास, बौस, हर्टी, मजबिरियले यहां वित्र निरंतर कारीगरी रहे कोंचु यो तक भयो अन्णमय यो अननवाय कोष मंदमाथी अरको छा प्राण माय कोष। हम्रो सरीरमा 10 ओटा प्राण हर वर्याय का छ। यसलाई राम्रो संग बुध्न परदेश। यो प्राण को कला हमी सवैले बुझना अत्तेन्त जरूरी छ। यो प्रांकई कला बुजेनों होने हामिले क्या इपनी बुद्धाईनु, प्रां, मानप्पिंडको हेरदय कमलमा प्रां कु निवास रहेको छो, मुलाधार्य चक्रमा अपान प्रां कु निवास रहेको छो, स्वाधिस्थान चक्र उपस्त को पचाडी ब्यान प्रां पूरै सरीर मा सम्भ्याप्त पहरे रहीकु छो। उदा नामक प्राण यो कंठम रहेर यो सरीलाए ठाडु राकनेर जोर्नी जोर्नीमा गएर कारेगरी रहीकु छों। नो, समान प्रान यो नाभी मंडल मा रहेर आमीले खाय का रास अन्न हरुलाय पाचन गरनी का रे निरंतरुपमा करी रहेरुचू इप्रान हरुलाय योगीकिर्या द्वारा शक्रे कर्न पारतो चू उथतान पारतो चू येदी यो पंच प्राण हरु मा कुने कारणले खल्बला आयो, कमजोर वह वने हमरो सरीर मा तुरून तै रोग ब्याद हरु पैदाउंच। तेस्ते अरका पंच उपप्रदान प्राण हरुच। नाग, कुरूम, क्रीकल, देवदत्त रतनन जै। नाग प्राणले डकार आउने कारे गर च। कुर्म प्राणले आखाको जिमजिम गरने कारे गर च। क्रीकल प्राणले हाक्चियूं गराउंदे च। देवदत्त प्रान लि निन्रा, तंद्रा, अला, सेलेवदा चर दनंजाय प्रान लि युँ पूरै सरिवय संदर्य दिनिकारी गरी चर युँ शरिवय तापकरम दिनि पनिकारी गरी कुण च. इदसटा प्राण हरुको जुन एकत्तो छो एसलाई भनिंच प्राण में कोश यो प्राण में कोश लाई सुद्ध राक्न कुलागी पवित्र राक्न कुलागी मंत्र जब गण पर्द छो जास्ताई गाहेत्री मंत्र ओम्भुर्भुवस्वा तत्सवितुर्बरेणियं भर्गो देवस्यदीमही धीयो यो नहा प्रचोदया ये मंत्र ले पनी इसबै अंगह रुलाई सक्रिय गर्द छन रयो हम्रा सरिमरैका रोग्रपाप रुलाई विस्तारे विस्तारे इन्योली कार्दी जन्च विनासगर्दी जन्च गाहेत्री मंत्र जब गर्णाली तिस्ते ओमकार कजब गर्णाली आँ ये सले पनी यू प्राण में एक पोसलाई अतेंता सुद्धिकर्ण गर्च जागर्ण गर्च मैले यू ओमकार को जब विदी यू बन्नाव गाड़ी पहनी सक्रिकुच्छू ओमकार को जब गर्दा कагоีरी मुघ बाट अवाज निकालने, मुघ लाहे गलो गर्दिने, मुघ लाहे बन्न गर्दा का desarि सुतने ओम ढोलादी उच्चारी तुचू मा अजुर अलाए सवी नय निविदन गर्दचु बेंती गर्दचु कि ओमकार को जब हामी सवै अनिवारी रूप मा जबनो बढ़तेचु रयो ओमको बारे मा मैले यो बंदा अगाड़ी तेरे बर्णन पणी गर्दय आईडएकुचु यो मैले बर्णन गर्दय थी प्राणमा एकुचु प्राण, अपान, ब्यान, उदान, समान, नाग, कुरूम, क्रीकल, देव, दत्त, धनंजय मेले र प्राणमा एकुच बने कुचु जब सम्म यो प्राण हमरो सरीर मारांचु तव सम्म हामी जिबीतर आंचु जब यो सरीर वड़ा प्राण बाहरा निशकेरा जानचु तइक र शरीर सम्म हामी सुस्म शरीर लिए र जानचु तव मैले सुस्म सरीट को कुगा पहला नवल भनी शखे क्योचु अब और को कुश्थ को मैं कुरा गर देचु मनों मै कोस्या। मनों में एको शामुर सरीर मां मन रहे गोचु। त्यो मन को निवास इस्तान कहा चा ? यो हिर्दरई कमल मां अनाहत दोनी रहे कोचु। यो भित्र अनाहत दोनी वोई कसाईको श्युग नलीकना आपहें नित्ति निरंतर गुंजी रहे को एक दोनी चा ? जय स्लाइड आत्म बन्दधा अलीकति तलम्ण को निवास मुझिके अध्मा नात्मा भसंस के सागे hiç पने पने आपनो छेत्र लेर वसिक हुँँच। जस्तो पिरथी बीवकुपने आमी छेत्र हरु सुन्द छू। पासुपत छेत्र, गौसला छेत्र, चावडिल छेत्र, बाउद छेत्र, ललेत पूर, पाट अन भगत पूर। पने रामि बने आस्तो यो मन का पने आपनो छेत्र छे, कानको छेत्र, आखाको छेत्र, नाकको छेत्र इयो अогला आरुक। आपने आरी चेत्र लेर इने रुपसिका छुँँ। थेस्थाई मन लेपने यो सरेट बित्र उसका आखनो चेत्रलीर बसिको युँझुट भणिन्च दसोटा इंधरी येका राजा मनुग ये दशुडा इंद्रे अरु मद्येमा पंचक कर्मेंद्रियेमा मन को निवास रहे खुचुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु मल विशर्जन सक्ति, प्रजनन सक्ति, कारे सक्ति रभाणी सक्ति. जब यसमा आयर मन बस्च, तर इनियरु कियोंच न प्रवल हुँच. यसलाई बनेंच, मनुमय कोष. मनुमय कोष लाई पनी, सुषास्त राकनक लागी, योगी किरियारु आमले गड़न परदच. त्यान गरणु पड़च, आसन गरणु पड़च, प्रणायम गरणु पड़च. योई कारी योड़ु गर्णाले मनुमय कोष पनी, सुद्रडंग बाट कारी करदच. अब अरको कोष को बारे मा बंदैचु मा बिज्ञानमय कोष. यो ओट्धा बिज्ञानमय कोष रहे कोंचु यो बिज्ञानमय कोष, बुद्धी संग समंद च, आमरु शरीरमा बुद्धी यो बुद्धी और भूमाँ बुद्ध वसकते न वे घर्द ही नौल रायो तो चाहए रंनी पते बुद्धी बुद्धी को निवासगहा है culturally говорить बुद्धी को निवाश्ती मीश्त है यो जोती मी civnya में बुद्धी भूम소 यो बुद्धी को पनी तिस्तै, मन को जस्तै एक छेत्र उगटेर बसे कुछ बुद्धी लिए पने, बिज्ञान में कोशु, ये पंच ज्यान इन्दृ मार कारी करते चुछु, जस्तो हमी कान ले सुन्दचु, आखाले देखते चुछु, नाक ले सुंदचु, जीबरो ले स्वादलेंच, थालाले इसपर्श गर्च, यो बुद्धि द्वारा हमिला ज्यान होंच। जब हमरु बुद्धि प्रखर होंच, एक्दम प्रखर, सुन्दर, बुद्धि को पूर्ण विकास होंच, ता हमरु पूपाच ज्यानेंदरीले तेती कैरा हमरु काम गर्देच। एस ला हम बणेंच, बिज्यान मै गर्च। येसली गरता खे दि बुद्धि लाए सुस्दी करन गर्णा का लागी सचितन चिंतन हरू, शास्तर का चिंतन हरू अधेन चिंतन हरू गर्णू जरूडीछं। शरीमत भागवद गिता को अध्येन गर्णू, कुरान हरुको अध्येन गर्णू, उपनिसद हरुको अध्येन गर्णू, र इस्ताई, साधु संत अर्ले भनेका बचन हरुको स्रवन गर्णू, स्रद्धा भक्ति निस्टा पुर्वक इसलाई स्रवन गर्णू करतेचा, सन्न आत्र ई कुरार ले कारी गर्चन नत्र कारी हुँदेगा इसरी हाम रूपिंडमा बिज्ञान मैं कोष रहे कोछ पंच ज्यानेंदरी संग बुद्धी मिलेर बसे कोछ एसलाई वनेंच बिज्ञान मैं कोष अब यो बिज्ञान मैं कोष वन्दा पनि माथी और को कोष रहे कोछ आनन्दमै कोष आम ले ताच वड़कोष को चर्चा गर्यों अन्दमै कोष प्रानमै कोष मनुमै कोष र बिज्ञानमै कोष अब यो बिज्ञानमै कोष वन्दमाथी स्वेम आनन्दरुप मा रहे को एक आनन्दमय कोश्च। यो आनन्दमय कोश्वयम मान आनन्दमय च। जोस्लाइ अनभुती गडिसेपची स्वयम हामीन आनन्दमय माँच। जिवन को शफल हमली मानव जन्मली एको हमरो शफल ह। आनन्दमय कोश्वयम मान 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 आनन्दमय कोश 73 लागेर दियो तत्तो लाय आनन्दमय कोस लाय . अटमय कोच लायम प्राप्त गरिशंके पत्ति , पावण动पणिकुर केपनें चाहिं ना ? its तत्तु प्रभु वनेको आनंदमय तत्तो हो। इसलिए गरता करी अन्नमय कोस्मा आनंद सांती प्रवेशोस तेस्तै प्राणमय कोस्मा आनंद सांती प्रवेशोस तेस्तै मनमय कोस्मा आनंद सांती प्रवेशोस तेस्तै बिज्ञानमय कोस्मा पनी आनंद सांती प्रवेशोस यह सरी पूरुण अनंद सांती प्रवेश्गर्दै अंत महामिले अनंद मैकोस्मा प्रवेश्गर्णू करदाच्छ। बंदै मा यहां रुबाट बिदा मागदाच्छ। ओम मुरुनामधः पूरुना मिदं पूरुनात्त voting पूरुनामधच्यते पूरुनास्य पूरुनमाधयै पूरुनमेवा बतकि है ओम.